यह हमने कमपास लिया है इसकी जो मैगनेटिक सुई है उसको नोर्थ और साउथ डारेक्शन में इस तरह से सेट कर लेते हैं अब हम नोर्थ और साउथ इस तरह से लिख लेते हैं और अब हम एक मैगनेट लेते हैं और इस तरह से उसको लटका लेते हैं जब हम इसको फ्रिली suspend करते हैं और इसको घुमाकर इस तरह से छोड़ते हैं जब यह रुखता है तो हमेशा north direction और south direction की तरफ ही रुखता है मेगनेट का north pole north direction की तरफ होता है और south pole south direction की तरफ होता है तो उसका North Pole North Direction की तरफ रुखता है और South Pole South Direction की तरफ रुखता है इस तरह से Magnet की Help से Directions का Easily पता लगाया जा सकता है पहले की टाइम में भी इसी तरह से Magnet से Directions का पता लगाया जाता था